जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके चैनल में बहुत-बहुत स्वाबत है 21 जूम 2020 को सुर्य गरहन अभी अभी गया है इसके बाद बहुत से कयास लगाई जा रहे हैं और आपको ये भी डर होगा कि आपकी राशी के लिए कि इन 100 दिनों में आने वाली क्या होगा और कौन से चीज़े आपको फेस करना होगी और ये गरहन से क्या चीज़े आप फाइदा उठा सकते हैं बात उसी पर करेंगे कि इस गरहन का जो पोजिटिव फाइदा है चिनल से जुड जाएं, दूसरी बात है कि आप मुझसे फोन पर बात कर सकते हैं, आप वाटसप पर अपॉइटमेंट लेकर मुझसे बात कर सकते हैं, शुलक जो है वो नॉमिनल शुलक है दोश्तों, आप एक बार जरूर बात करें आपको कोई भी परिशानी हो, आपको शुलाः को एक ग्राहन होने वाला है, यह जो आने वाला जुलाः का महिना कि आपको मौन रहे हैं, मौन रहने सा मतलब यह होता खीसरी होका, इस सिञे मेंद सकता है, यह हिदायत है, इसका बेस्ट फाइदा यह लेना है, इन एक महिने कि चीज़ों को टाल उससी ठीचा ट बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे पहली बात ही कहा दिना चाहता हूं कि सपारत्मप परिणाम में कहीं भी किसी भी तरक्की जो तकलीफ है आपको दिखाई दरी वो नहीं है पर जो हमें इस दर्मियान जिन चीजों को पकड़ करें जिन चीजों को मानना है वह पहली तो फोड़ा रोक दे पंदरा जुलाई तक पंदर जुले के बात अब पंदर जुले के बात इस वीडियो को देख रहे हैं तो ठीक है अभी कर सकते हैं कि यह तीन बाते तो जो मुक्षिती इसके अलावा यह टाइम प्रेट ओमन में श्राय का जाप आप करते हैं यह थोड सकारत्मक और बहुत बढ़िया होने वाली है तो अभी सब कुछ बढ़िया होने वाला है और हमको इसी चूप ना करें जिससे की सब चीज़े खराब हो जाए बस सीधी सी बात लाग तके की बात में एक के देना चाहते हो हैं तो दोस्तों यह बात याद रखना इस सूर्य अच्छे दिन आपके फिर से जो सामाने सितिया होने लगजाई गरें अपने दोस्तों को साथ शेर ज़रूर करें जै महाकाल जैया शीर महाकाल जैया महाकाल